हाई फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप सब, आशा है आप सब स्वस्त होंगे, मस्त होंगे, जबर्दस्त होंगे, तो मैं तो नहाद होके रेडी हो चुकी हूँ, और वैसे आप सब का आज कल क्या चल रहा है, कॉमेंट सेक्षन में बताएगा, और मेरा तो बस व और मोसम की बात करों, तो जैसे सावन का महिना है, ऐसा बारिस हो रहा है, आज सुबह से तो भयंकर बारिस हो रही थी, और अब भी थोड़ा धूप खिला है, तो अच्छा लग रहा है, तो मैं जल्दी से खाना बना लेती हूँ, फिर मिलती हूँ आप सब से, जल्दी से, तो मैं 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 जल्दी से, कर दो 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 कर को अरे ये बारिस शुरू हो गई मैं जल्दी से अपने कपड़े लेके आती हूँ अचानक बारिस आ गई तो भाग भाग के कपड़े लेके आई अब भी देखिए धूप के साथ बारिस हो रही है मतलब कि बारिस भी हो रही है और साथ बार धूप भी खिला है इंसान करे भी तो करे क्या बस यही डूटी लग रही है दूप हो तो कपड़े बाहर सुखने के लिए डालो फिर बार इस हो तो भाग भाग के लेके आओ फिर बाहर धूप खिले तो फिर से बाहर डालो बस यही डूटी लगी पड़ी है पता नहीं कब मोसम सही होगा कर दो कि लेके लाग दो तो को पालो फिर बाहर दोकिपन के लिए्टों सही होगा झाल झाल तो मेरा टेश्टी सा लंच वन के रेडी हो चुका है और मैंने अपना प्लेट भी लगा लिया है तो चलो मैं जल्दी से अपना लंच कर लेती हूँ क्योंकि जोरो की भूक लगने लगी है मुझे और आपको ये लगता होगा कि मैंने अपना प्लेट का इंतजार क्यों नहीं गया लंच के लिए वो इसलिए कि उनको ड्यूटी से आकर लंच करते हुए काफी देर हो जाती है और इतना देर तक इंतजार करूँ तो मेरी तब्यद खराब हो जाती है और अगर मेरी तब्यद खराब हुई तो मैं अपना घर परिवार का ध्यान कैसे रखूंगी है तो चलिए मैं जल्दी से अपना खाना खतम कर लो फिर भीगती हूँ खेर मेरा तो लंच हो चुका और अब दिखिए धूप कितना जोरो की धूप हो रही है कितना तेज और जैसे ही कपड़े बाहर डालों फिर से बारिस चलू हो जाएगे अब ही तो धूप को देखती हूं तो आखें चोंधिया रही है पता नहीं ये कैसे ठीक होगा कब सही मोसम होगा चलिए मेरे हजबन के ड्यूटी से आने तक मैं थोड़ा वीडियो भी एडिट कर लूँ ताकि आप तक वीडियो सही समय पर पहुंचता रहे तो वीडियो एडिट करने के बाद मिलती हूं आपसे दिखिया भी साम हो चुकी है और कितना प्यारा नजा रहा है वैसे मुझे लग रहा है कि कैमरा सायद इतने प्यारे नजारे को जस्टिस नहीं कर पा रहा है फिर पूर इकोसिस करूंगी कि आपको दिखा पाओं वैसे ऐसे नजारे ना मुझे बहुत ही ज्यादा पसंद आते हैं मैं जब भी साम को ऐसे देखती हूं तो बस देखती ही रह जाती हूं मुझे पैंटिंग वेंटिंग तो उतना आता नहीं लेकिन सुचती हूं कि आता होता तो मैं ये सब पैंट करती है हाँ फोटो खिंच लेती हूँ दिखे कितना सुन्दर लग रहा है बहुत ही प्यारा मेरे हजबेन के ड्यूटी से आने के बाद उन्होंने लंच किया और फिर दोपैर को दोनों आराम से सो गए इतनी भयंकर नींदाई की किया बता हूँ फिर चाय बाए पीके वो अपने काम से निकल गए और मैं वीडियो की एंडिंग करने के लिए आ गई और देखिए अभी साम के टाइम में वीडियो की क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं आ रही है तो क्या सूट करूं तो वीडियो आपको कैसा लगा कॉमेंट सेक्षन में जलू बताईएगा एक लाइक करिएगा और अपने फ्रेंड्स और फैमरीज के साथ से यार भी करिएगा और अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकान को अन कर दीजिएगा तो मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में तब तक के लिए जैस्री राम बाई